नमस्षिवाय दादी मा इस पाठ के आगे के अंशों को अब हम पढ़ेंगे यहाँ पर इस पाठ में पहली घटना का बढ़न लेखक ने किया था कि जब भी वो बिमार पढ़ते थे तो दादी उनकी दिनराथ सेवा करती थी और अब यहाँ पर एक दूसरी घटना का बढ़न किया है लेखक ने और लेखक कहते हैं कि किशन भया की शादी ठीक हुई दादी मा के उत्साह और आनंद का क्या कहना उनके जो लेखक के भाई थे बड़े भाई जिनका नाम था किशन उनकी शादी तैं हो गई और ये खबर दादी मा के लिए बहुत खुशी उत्साह की थी दादी मा इस खबर से बहुत खुश थी दिन भर गायब रहती सारा घर जैसे उन्होंने सर पर उठा लिया हूँ पडोसी ने आती बहुत बुलाने पर दादी मा आती बहिन बुरा न मानना कार परोजन का घर ठैरा एक काम अपने हाथ से न करूं तो होने वाला नहीं जानने को यह सभी जानते थी कि दादी मा कुछ करती नहीं तो जब लेखक के बड़े भाई की शादी तै हुई तो इस बात से दादी मा बहुत जादा उत्साहित थी और दिन भर वो यहां महां घर में घूम घूम करके सबको इंस्ट्रक्शन देती थी सबको काम को कैसे करन है क्या करना है क्या नहीं करना है तो घर के सारे लोगों को वो यह बताती रहती थी और जब उनकी परोशन आती उनसे मिलने के लिए तो दादी मा को बार-बार जब बुलाया जाता तब बहुत बुलाने पर उस आती आते ही कहती पहिंए Only trapped है तो जादी के घर में बहुत सा वाला नहीं है लेखा कि यह भी कहते हैं कि जानने को यह तो सभी जानते थे कि दादी मा कुछ करती नहीं इसका यह अर्थ नहीं था कि दादी कुछ करती नहीं थी पर दादी बहुत सारे instruction घर के लोगों को देती रहती थी, कि कौन सा काम कैसे करना है, चुकि दाधी बहुत अनुभवी थी, तो अपने हाथ से अगर वह काम ना भी करें, तो कोई बात नहीं, पर उनका अनुभव इतना ज्यादा था, कि हर काम को कैसे करना है, किस तरीके से करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है इन सारी बातों को वो घर के सारे लोगों को बताती रहती थी जिसकी वज़ा से वो बहुत व्यस्त रहती थी पर किसे काम में उनकी अनुपस्थिती वस्तुतह बिलंब का कारण बन जाती उन्हीं दिनों की बात है एक दिन दोपहर को मैं घर लोटा बाहरी निक्सतार में दादी मा किसी पर बिगड रही थी देखा पास के कोने में दुपकी रामी की चाची खड़ी है और लेखक कहते हैं कि उन्हीं दिनों की बात है एक दिन दोपहर को मैं घर पर लोटा तो मैंने देखा कि बाहर दादी किसी के उपर बहुत बुरी तरह से नाराज हो रही थी बहुत बिगड रही थी उसके उपर और जब लेखक ने देखा तो वहीं कोने में रामी की चाची खड़ी थी सो न होगा धन्नो दादी उनको डाट रही थी धन्नो को मैं रूपए मैं सूध के आज देदे वो धन्नो को डाट रही थी और धन्नो ने उनसे कर्ज लिया हुआ था तो ना वो मूल पैसे दे रही थी और ना ही सूध दे रही थी तो दादी उसे बहुत डाट रही थी और कह रही थी कि तू आज मेरे पूरे पैसे तू सूथ के साथ मुझे दे दे तेरी आंख में तो शरम है नहीं मांगने के समय कैसी आई थी पैरों पर नाक रगड़ती फिरी किसी ने एक पाई भी न दी अब लगी है आज कल करने में फसल में दूंगी फसल में दूंगी अब क्या तेरी खातिर दूसरी फसर कटेगी वो बहुत डांट रही है धन्नों को और कहती है कि जब पैसे मांगने थे तब तो तु बड़ी गिड़ाती हुई आई थी मेरे सामने हाथ जोड़कर मेरे पैरों पर नाक रगड़ती फिरी और अब आज कल कर रही है आज दूंगी कल दूंगी अब क्या तेरी खाति दूसरी फसल कटेगी तब तु मुझे पैसे वापस करेगी इस तरह से वो धन्नों को बहुत डांट रही थी और जो रामी की चाची थी वो कह रही है कि दूंगी मलकिन रामी की चाची रोती हुई द इसका नाम धन्नो था, वो बहुत रो रही थी, और दोनों हाथों से अपना आचल पकड़े हुए, दादी के पैरों की तरफ जुग गई, उनके पैर चुने के लिए, और उनसे कह रही है कि मेरी बेटी की शादी है, अगर आप मुझे पर दया नहीं करेंगी, तो उस बेचार मैं अभी अभी नहा क्या रही हूं, मेरे पैर चुने की आवशक्ता नहीं है, जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरत से कहा, बेचारी गरीब है, दे देगी कभी, लेखा कहते हैं कि मैंने अपनी दादी को कहा, कि दादी रहने दीजिए, जब उस चुपचाब आंगन की ओर चला गया, फिर इस गटना को कई दिन बीट गए, लेखाग भी इस बात को एकदम भूल सा गया था, तभी एक दिन रास्ते में उससे रामी की चाची मिल गई, यानि वही धन्नो मिली, वह दादी को पूतो फलो दूधो नहाओ का शिरवाद दे और वही रामी की चाची जो उस दिन दादी जिनको बहुत डांट प्रही थी, जो बहुत रो रही थी, तो जनरली होता क्या है कि यदि हमें कोई बहुत डांटता है, तो हमारे मन में उसके प्रती दुर्भावना आ जाती है, पर लेखा कहते हैं कि जब मैंने धन्नो को अधन्नो चाची, तो वो बहुत खुश हो करके कहती है, उरिन हो गई बेटा, भगवान भला करे हमारी मालकिन का, उरिन होना यानि किसी के रिन से मुक्त होना, तो जो रामी की चाची थी, वो कहती हैं कि मैं तो बेटा, उरिन हो गई, कर्ज मुक्त हो गई, मेरी बेटी की शादी हो गई भगवान भला करे हमारी मालकिन का यानि दादी का कल ही आई थी पीछे का सभी रुपया छोड़ दिया उपर से 10 रुपय का नूट देकर बोली देखना धन्यों जैसी तेरी बेटी वैसी मेरी 10-5 के लिए जग हसाई नहो देवता है बेटा देवता और वो बता अब भी मुझे 10 रुपय का नूट देकर बोली कि धन्यों तेरी जैसी बेटी है वैसी ही वो मेरी भी बेटी है उसकी शादी में 10-5 रुपय के लिए देखना कोई हसने वाली बात नहों तुझे अगर और भी जरूरत हो तो तुम उससे ले लेना बेटा और वही धन्यों की धन्यों जो थी वो दादी को देवता कह रही है जबकि उस दिन दादी उसे वहां डांट रही थी तो लेखक कूछ भी लेते हैं क्वेते हैं कि उस रोज तो बहुत डांट रही थी मैंने पूछा तब धन्यों कहती है कि वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू रुपया देकर डाटे भी न तो लाब क्या मैं मन ही मन इस्तर्क पर हस्ता हुआ आगे बढ़ गया और लेखक उसकी बात सुनकर हस्ता हसने लगा यहां पर दादी के चरित्र की एक बहुत अच्छी बात हमारे सामने आती है कि वो बहुत दयालू है वो किसी का भी काम बिगड़ता हुआ नहीं देख सकती यहां पर पहले तो वो धन्नों को बहुत डाटती है कि उन्होंने उसका उनसे करजा लिया पर समय पर ना तो सूद दे रही थी ना मूल पैसे दे रही थी पर जैसे ही उनको पता चला कि धन्नों की बेटी की शादी है और धन्नों के पास इतने पैसे है नहीं तो वो अपना सारा कर्ज जो था वो माफ कर देती है और उपर से 10 रुपए और देती है उसको कि तू यह पैसे रख और अपनी बेटी की प्रकृति की एक महिला के रूप में यहां पर लेखक ने उनको बताया है आज के लिए बस इतना ही ओम नमश्रिवाएं